नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। मैं बात करने वाला हूं उत्तर प्रदेश की एक स्कीम के बारे में जिसका नाम है वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट, यानी एक जिले का एक उत्पाद। इस योजना की शुरुआत कैसे हुई और दूसरी इंपॉर्टेंट बात की किस जिले के लिए किस उत्पाद को सेलेक्ट किया गया, ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। हमेशा एग्जाम में इस पर सवाल पूछे जाते हैं, स्पेशली उत्तर प्रदेश से संबंधित एग्जाम हो तो। तो चलिए इसको देख लेते हैं जल्दी से, क्या कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है इसमें। याद रखिए कि एक जनपद एक उत्पाद यानी वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट जो परियोजना है, इसका शुभारंभ किया गया था 24 जनवरी 2018 को। यह दिन क्यों सेलेक्ट किया गया आप जानते हैं 24 जनवरी के दिन को ही उत्तर प्रदेश दिवस मनाया जाता है। 24 जनवरी 1918 को ये लाई गई है योजना, पहला पॉइंट याद रखिएगा। दूसरी बात है कि उत्तर प्रदेश दिवस के अवसर पर इसको लॉन्च किया गया था। तीसरी इंपॉर्टेंट बात है कि माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा इसको शुरुआत की गई, इसकी घोषणा की गई, इसकी शुरुआत हुई। और यहां पर उत्तर प्रदेश सरकार की इस परियोजना का उद्देश्य है घरेलू तथा विशेष उत्पादों की दृश्यता और उसकी विक्रय को बढ़ाना, उसकी बिक्री को बढ़ाना है। प्रदेश के जो घरेलू तथा विशेष उत्पाद हैं, जो क्राफ्ट है, जो शिल्प है, यानी कि उनकी बिक्री को बढ़ाना, जनपद स्तर पर रोजगार का सर्जन करना है। यहां पर याद रखना, हर एक डिस्ट्रिक्ट लेवल पर लोगों को रोजगार मिल सके। हर एक जनपद की एक विशेष उत्पाद को चयनित किया गया और इस उत्पाद के अंदर उत्पादन से लेकर निर्माण तक की सभी चीजों को ध्यान में दिया गया। तो इस योजना में मुख्य तौर पर जो शिल्पकार क्राफ्ट हैं, उत्पादन इकाइयां, संगठन जो हैं यहाँ पर, इन सबको शामिल किया गया। इनको ऋण दिया जाता है, इनको सुविधा केंद्र स्थापित करके दिए गए, मार्केटिंग में इनको हेल्प की जाती है ताकि सारी चीजों को बेहतर बना सके। और जनरली तौर पर सबसे इंपॉर्टेंट है राज्य की जीएसडीपी में वृद्धि करना, राज्य की प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि करना, लोगों को रोजगार उपलब्ध कराना, गरीबी में कमी करना और सबसे इंपॉर्टेंट है लोगों के जीवन स्तर में सुधार करना। अब ये सारा कुछ लाया गया इस योजना में और इसके याद रखना, अगर हम मुख्य उद्देश्यों का जिक्र करें तो मैंने आपको पहले ही बताया जैसे कि इन उत्पाद जो चुने गए इनके निर्यात में वृद्धि करना, इनको विश्व स्तर पर पहुंचाना, जो वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट है विश्व स्तर पर इनकी मार्केटिंग करना, यहां पर स्थानीय क्षमताओं का वर्धन करना यानी इंक्रीज करना, बढ़ाना, स्थानीय क्षमताओं में वृद्धि करना, उत्पाद की गुणवत्ता और क्षमता में विकास करना, आय में वृद्धि करना, स्थानीय रोजगार को बढ़ावा देना, युवाओं को रोजगार प्रदान करना, बेहतर स्थिति बनाना और स्थानीय शिल्प का संरक्षण करना, उसका विकास करना। ये सारे उद्देश्यों को लेकर ये one district one product scheme लाई गई। ये सवाल कई बार एग्जाम में रहे हैं हमारे पास। अब यहां पर याद रखिए जैसे आगरा है हमारा, अब आगरा किस लिए फेमस है आपको याद रखना, चमड़ा उत्पाद जो है और यहां पर स्टोन यानी पत्थर और मार्बल से निर्मित जो वस्तुएं हैं उनके लिए यहां पर आगरा को चुना गया है। अमरोहा के लिए याद रखेंगे वाद्य यंत्र यानी ढोलक, आप जानते हैं अमरोहा के ढोलक को जीआई टैग भी मिला हुआ है और रेडीमेड गारमेंट्स के लिए चुना गया।
अलीगढ़ के अंदर आप जानते हैं ताले हैं और यहाँ पर जो अयोध्या में राम मंदिर का ताला है, लगभग साढ़े चार सौ किलो का ताला वो यहीं से पहुंचा है। एवं हार्डवेयर तथा मेटल हैंडीक्राफ्ट की बात हो गई। औरैया जिले की बात करें तो दूध प्रसंस्करण, स्पेशली देसी घी, क्योंकि दूध से बनने वाला है फूड मिल्क प्रोसेसिंग की बात की गई, देसी घी की बात की गई। आजमगढ़ के अंदर काली मिट्टी से बनी जो कलाकृतियां होंगी उनको चुना गया था। इसी तरह अंबेडकर नगर में वस्त्र उत्पाद चुने गए थे। अयोध्या में गुड़ को चुना गया, ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार पूछा गया। अमेठी में मूंज उत्पाद चुने गए, अभी आपको याद होगा ये अमेठी के अलावा कई राज्यों में होते हैं, वैसे जिलों में होते हैं यूपी के। और ये मूंज का मतलब है इस तरह के बने हुए प्रोडक्ट जो आप यहाँ देख पा रहे हैं सेकंड के अंदर, ये मूंज कहलाते हैं। बदायूं के अंदर जरी दरजोजी बने हैं। बागपत में होम फर्निशिंग को चुना गया था। इसी तरह बहराइच में गेहूं डंठल यानी हस्तकला उत्पाद खाद्य प्रसंस्करण गेहूं की बात की गई। बरेली में जरी दरजोजी और बांस के उत्पाद की बात की गई। बलिया में बिंदी को चुना गया था। बस्ती के अंदर सिरका और काष्ठ कला की बात की गई, जहां पर आप देख सकते हैं भाई। और साथ में बलरामपुर में खाद्य प्रसंस्करण स्पेशली दाल को चुना गया था। भदोही में कालीन की बात की गई है। बांदा में शजर पत्थर की बात की गई है। बिजनौर में भी काष्ठ कला की बात की गई, लकड़ी पर जो कला हो रही है आपकी। बाराबंकी में वस्त्र उत्पाद चुने गए। बुलंदशहर में सेरेमिक उत्पाद चुने गए। ये इस तरह के बने हुए जो उत्पाद आपके पास हैं, that is called ceramic. इसी तरह चंदौली के अंदर जरी दरजोजी और काला चावल चुना गया था। चित्रकूट में लकड़ी के बने खिलौने चुने गए। देवरिया में सजावट के सामान, कढ़ाई और सिलाई के उत्पाद चुने गए। इटावा में वस्त्र और सिलाई तथा वस्त्र कढ़ाई चुनी गई। एटा में घुंघरू, घंटी और पीतल के बने उत्पाद चुने गए। इसी तरह फर्रुखाबाद में वस्त्र छपाई और जरी दरजोसी, फतेहपुर में बेडशीट और आयरन फैब्रिकेशन जो होगा। फिरोजाबाद में कांच के, ये बहुत बार पूछा गया और आप जानते हैं फिरोजाबाद कांच के लिए बहुत ज्यादा फेमस भी है। गौतम बुद्ध नगर में रेडीमेड गारमेंट्स चुने गए थे। गाजीपुर में जूट वॉल हैंगिंग चुनी गई यहां पर। गाजियाबाद में अभियांत्रिकी सामग्री जो है यहां पर वो चुनी गई। गोंडा के अंदर खाद्य प्रसंस्करण यानी दाल को ही चुना गया था। गोरखपुर का बड़ा फेमस है ये टेराकोटा, बहुत बार आता है एग्जाम में, जो ये मिट्टी के बने होते हैं, बेसिकली लाल मिट्टी है अपने आप में ये। इसके अलावा हापुड़ के अंदर होम फर्निशिंग की बात की गई है। हरदोई में हैंडलूम प्रोडक्ट्स की बात की गई। इसी तरह हाथरस में हींग के बारे में बात की गई, ये इंपॉर्टेंट है, हाथरस में हींग की बात की गई। हमीरपुर में जूते की बात की गई। जालौन में कागज कला की बात की गई। जौनपुर में ऊनी कालीन की बात की गई। झांसी में सॉफ्ट टॉयज की बात की गई।
कौशाम्बी में खाद्य प्रसंस्करण में केला आता है। इसी तरह कन्नौज में इत्र की बात की, इत्र नगरी भी कहा जाता है, आप जानते हैं कन्नौज को। कुशीनगर में केला फाइबर उत्पाद और केले से बने प्रोडक्ट हो गए। कानपुर के अंदर एल्यूमिनियम बर्तन है। कानपुर नगर के अंदर चमड़ा उत्पाद है। कानपुर वैसे भी चमड़े के लिए बहुत ज्यादा फेमस है। कासगंज में जरी दरदोजी को चुना गया। लखीमपुर में जनजातीय शिल्प और गुड़ उत्पाद को चुना गया। ललितपुर के अंदर जरी सिल्क साड़ी को चुना गया। लखनऊ में चिकनकारी बहुत फेमस है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, और जरी जरदोजी चुनी गई। महाराजगंज में फर्नीचर को चुना गया। मेरठ में खेल की सामग्री ऑब्वियस है, फेमस है खेल सामग्री के लिए। महोबा में गौरा पत्थर, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, गौरा पत्थर को चुना गया था। मिर्जापुर में कालीन और मेटल उद्योग चुने गए थे। मैनपुरी में तरकशी कला को चुना गया था। मुरादाबाद में धातु शिल्प, यानी जो स्पेशली आप जानते हैं पीतल नगरी कहा जाता है मुरादाबाद को। मथुरा में सैनिटरी फिटिंग और पोशाक की बात की गई यहाँ। मुजफ्फरनगर में भी गुड़ को चुना गया था। मऊ के अंदर वस्त्र चुने गए। पीलीभीत में बांसुरी और लकड़ी के उत्पाद चुने गए। प्रतापगढ़ में खाद्य प्रसंस्करण स्पेशली आंवला को चुना गया। प्रयागराज में मूंज उत्पाद चुने गए और आपको याद होगा अभी हाल ही में प्रयागराज के मूंज उत्पाद को जीआई टैग मिला है। यूपी से रिलेटेड न्यूज याद रखिएगा। रायबरेली में काष्ठ कला की बात की गई है, साथ में रामपुर में पैचवर्क एप्लिक वर्क की चुनी गया। संत कबीर नगर में ब्रासवेयर चुने गए। शाहजहांपुर में जरी जरदोजी चुने गए थे। इसी तरह शामली के अंदर लोह कला को चुना गया। सहारनपुर में लकड़ी पर नक्काशी, ये बड़ा फेमस है एग्जाम के लिए, लकड़ी पर नक्काशी के लिए फेमस है सहारनपुर। जनजातीय शिल्प के लिए श्रावस्ती को चुना गया। संभल में हॉर्न बॉन की बात की गई, जो हमारे सींग से बनने वाले उत्पाद हैं, हॉर्न बॉन की बात की गई। सिद्धार्थनगर में काला नमक चावल है, उसको चुना गया। सीतापुर में दरी को चुना गया। सोनभद्र में कालीन है। सुल्तानपुर में मूंज उत्पाद चुने गए। उन्नाव में जरी जरदोजी चुने गए और बनारस के अंदर बनारस की रेशम साड़ी को चुना गया। ये वो सारे के सारे पिछहत्तर हमारे जिले हैं और इनमें से जो मैंने मार्क किए हैं, जो मैंने आपको बताया, जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, उनको जरूर याद रखिएगा। अगर आप सब याद कर पाते हैं और सब याद हो भी नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि जब चार ऑप्शन आते हैं तो हमें पहचान होती है कि कौन सा कहां से रिलेट करता है या फिर कौन सा पॉसिबल है आंसर होना या नहीं होना, क्योंकि यहाँ पर वेरियस मल्टीपल ऑप्शन तो नहीं चुनने होते हमें कि ए बी हो सकता है, बी बी और सी बी, यहाँ पर कोई एक ही आंसर बनता है सिंपल से। जनरली अगर आप पेपर की बात कर रहे हैं, अगर कांस्टेबल लेवल की अगर बात इससे ऊपर की करेंगे आर ओ ए आर ओ की या फिर पीसी, पीएससी के एग्जाम की यूपी के, तो फिर आप वहां पर थोड़ा सा ज्यादा डिटेल में जा सकते हो। Thank you everyone, thank you so much.